आप कहेंगे सफलता कैसे मिलेगी मैं आप से कहता हूं सफलता ऐसे मिलेगी जैसे आज हम लोग परमिश्र का वचन जो है वो देखने वाले हैं सफलता ऐसे मिलेगी अलेलुय. आएं हम लोग दूसरा इतियास शब्वीस अधिहाई में चलेंगे देखिए आप कहेंगे कि विश्वची इतियास में से वचनों को पढ़ते हैं कि इतियास में जो गटनाएं हुई हैं उनका हमारे उपर क्या आसर होता है वो हमें समझना होता है कि उस समय इस व्यक्ति ने इतियास में इस व्यक्ति ने ये किया था और इसको परमिश्वर ने उंचा किया था और इतियास में इस व्यक्ति ने ये किया था और उसको परमिश्वर ने नीचे किया था फिर हम सीखते हैं अच्छा ठीक है हमें ये करना है और ये नहीं करना तो परमिश्व के लोगों जो परमिश्व का वचन है वो पुवितर आत्मा के द्वारा लिखा गया असल में मूल बाशा में है परमिश्वर के सुवास के द्वारा लिखा गया संपूर्ण पुवितर शाष्टर सब्सक्राइब आपका पोईतर बच्ण पुभारा लिखा अाज पुदुरात्म को दौरा बोला जाए पुदुरात्म को अपड़ा मरहिर्दों में काम करें, आमें, परमिश्य के लोग एक बाई याद रुखीगा, जब आप परमिश्य को वच्चन सुनते हैं, अगर आपके रोंगते से खड़े होते हैं, संसनी से खड़े आपके बोड़ी शरीर को लगती है, तो इसका मतल आपके लिए ये वच्चन है, और इसका मतल आपके अंदर वच्चन नहीं काम किया, क्योंकि आपने विश्वास के साथ वच्चन को सुना नहीं, कुछ लोग सीखने के लिए वच्चन सुनते हैं, जो लोग वच्चन को सीखने के लिए सुनते हैं, वो वच्चन को सीखते हैं, लेकिन कुछ लोग वच्चन क वो अपने लिए गुरहन करते हैं कि ये परमिश्राज मुझसे ये बोल रहे हैं तो जब आप ये करते हैं कि परमिश्राज मुझसे अब कुछ बोल रहे हैं ये परमिश्र मुझसे वचन कह रहे हैं तो फिर वो आपके लिए जीवत वचन होता है जैसे बरानिय चारबाना में लिखा है परमिश्र को वचन जीवत और पावर्फुल है हिंदी में लिखा प्रबल पावर्फुल है फिर वो आपके लिए जीवत वचन होगा अगर आप शिक्षा पाने के लिए सिर्फ कर रहे हैं भी सिखें क्या है क्या त्यास में अच्छा यह गटना हुई थी तो ठीक है मतलब कोई भी आयत बोल लिए उस पर हम लोग परचार कर सकते हैं रब्बु की अनुग्रह से आप पूरी बैबल में से कोई आयत नकाल ले हम लोग पढ़ें और उसको उपर परचार कर देबास सीख है समय पूरा हो गया लेकिन हमें आपके लिए संदेश लेना होता है पर ऐसी तरीके हैं और विंती करें प्रमिश्वर स संदेश लेते हैं कि परमिश्वर आप अप संदेश को देना चाते हैं तो आप आपके लिए आस आपको श्यतान नहीं कि लेकिन जब आप लाइव कि प्राता सुनते हैं वचनों को सुन तो आपको लगता है कि समय खर् until रहा है दाटा खतम हो रहा हépoque जो पता नहीं एक जब दो जब्होंजोत जो भी आपको मिलता है जा अनलिंटेद आप लेते आपको पता है व्य कि देखिए अगर आप डाटा यूज करेंगे ना तो आटा भी आएगा अगर आप डाटा बचा कर रखेंगे ना तो आटे की भी दिक्कत हो जाएगे आटा मतल्ब खाने पीने के वस्तुएं क्योंकि जब आप परमिश्क वचन को सुनेंगे परमिश्च एक दम आप से कह रहे होते हैं मैं आपको धन्य कर रहा हूं जब आपने सुना तो आप धन्य हो गए आपने ग्रैन किया तो अगर आपने ग्रैन नहीं किया सुना ही नहीं म लिए लाई परातना को सुनने के लिए और परमिशन ब्रस भी करेंगे एलिया एलिया गया जब और उस सारपति की विद्वाव के पास तो इसे कह रहा के मेरी बात को सुनो परमिशन मुझे आगया दिये तुमारे लिए वो कहते ने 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 मेरे ताटा खत्म हो जाएगा तो अगर वो लाइव बैठा होता है वो लाइव कहता कि बीबी तेरे लिए पर्मिशन मुझे आग्या दी है वो कहते नहीं नहीं मैं आग्या नहीं सुननी मैं तो डटा खत्म हो जाएगा अटा पहले गर में खत्म हुआ हुआ मैं और मेरा बेटा एक रोटी का अटा है खाएंगे और बाद में मर जाएंगे वो नहीं सुनती मतलब बचन को तो फिर क्या होता फिर मरी जाते अगर उस समय लाइव चल रहा होता हूँ और परमिश्च का दास कहा रहा होता देख तेरा अटा कभी खतम नहीं होगा तो जीवत रहेगी तो अकाल के दिनम में भी वो जीवत रहे आपको बता ही है जब तक अकाल खतम नहीं होगा वो जीवत रहे इसलिए जब आप सुनेंगे तो ही तो है परमिश्च को सुनेंगे गुवाहियों को सुनेंगे चिनी और चम्तकार होंगे आज ही मुझे एक विक्ती बता रहा था कि पराथना पर गया उसको बेज़ा था मैंने तो वो मुझे कह रहा कि मैं उन्होंने उसे बताया कि एक बहन थी और उससे था उसने कहा कि उसके पत्री थी पत्री तिए और ऐसे हाथ में उसनें तो इस बेन ने कहा नाम है संदीप कौर गुर्दे में पत्री है तो यह है वो बेन और मेरे पास उनन भेजाज गौही देंगे यह और इनका कुरिष्टदार यह ने लेकिया था तो गुर्दे में इसके पत्री है और वही प्राथना में ही वो पत्री निकल गई उसी वक्ती वो समय उसे चंगा कर दिया मतलब प्राथना के अंदर ही गुर्दे से वो जी थी ओ हाथ में पेज पकड़ा हुए उसने के मेरी जो पत्री है वो निकल जाए कैसी बड़ी बात है तो उनके रिष्टेदार जो उसके लेके गए थे आज इन तो मैंने बेज़ा था उनके घर प् पकड़ा हुआ और पेज पकड़ा उसके ऊपर लिखा हुआ उसका नाम लिखा उसन दीप को रिष्ट लिखा है तो फत्री है गुर्दे में वहीं प्राथना की और उसी समय उसी समय निकली यह है अद्बुत करे करने वाला परमेश्वर तो जब आप विश्वास करेंगे जब आप विश्वास करके उन गवाहियों को सुनेंगे उन गवाहियों को सुनेंगे तो परमेश्वर जो हैं आपके जीन वे काम करेंगे हैं जैसे आप गवाही सुनते हैं तो अगर आपके अंदर उतेजना सी परगट होती है अगर आपके अंदर थोड़ी सी मतलब मतलब जैसे रूंग्टे सखड़े हो जाते हैं तेजना सी हो जाती भी वाव ऐसा परमिशन ने किया तो इसका मतलब वो गवाही आपके अंदर काम कर रही है जब वचन जो आप सुन रहे हैं तो इसका मतलब वचन जो है वो आपके अंदर काम कर रहा है जहां आप मास प्रेयर सुन रहे हैं आप उसे प्रवावत हो रहे हुं वाव परमिश नंग यह लिए काम कर रहा है द्वर फिए आप राधनामेगए निश्चे ही आप परमिश और संगा करते हैं उसलिए अगर आप लाइو जोड इसलिए उनकी गसे अबी है पर्मिष्र करते हैं इन सभातों के लिए हम लोग परमिश्र के प्वित्र वच्ण को देखती हैं दूसरा इतियास शब्वीस अधियाई और उसका एक वच्ण पढ़िएगा तब सब यूद्धी प्राज्या ने उजिया को लेकर जो सोना वर्ष का था उसके पिता अमस्या के स्थान पर राजा बनाया जब राजा अमस्या अपने प्रुखों के संग्स तो क्या हुआ उजिया जब सोना वर्ष का था परमिशन उसे राज्य दे दिया और 52 वर्ष तक वो राजय करता रहा 52 दाउद ने 40 साल किया शौल ने 40 साल किया और इसने 52 वर्ष तक किसे ने राजय किया अब शे वचन से हम लोग पढ़ेंगे कि क्या हुआ शे से लेकर 15 वचन तक पढ़ेंगे फिर मैं आपको बताऊंगा सफलता कैसे मिलती है शे वचन पढ़िएगा शे से लेकर 15 वचन तक पढ़िएगा और एशुदोत के आसपास और प्रिस्तियों के बीज में नगर बसाए, प्रमिशर ने प्रिस्तियों को हाँ थोड़ थोड़ का कर दो समते जाए, सफलता क्या थी उसे, फिर मैं बताँगे सफलता मिली कैसे सफलता क्या सी पहला यहां लिखा हुआ जो तब उसने जाकर पलिस्तियों से युद किया और गत यबने और अशदोद के अशदोद की शैर पनाहें गिरा दी यह हैं फलिस्तियों की मतलब दुश्मनों की दुश्मनों ने जो गत यबने और अशदोद के चारों शैर पना बना रखी थी इसने जाकर दुश्मनों की शैर पना गिरा दी यह एक बड़ी उपलब दी थी गिसी राजे के चारों और जो जुरी द्वी की अचारों और जो जैसे जिरुली की होती थी जो शैर पना होती थी उसको इगरा दीया तो फिर जब मर्जी जीत सकते हैं ठीके यह इसके सफलता थी δुश्मनों के बारे में और अशदोद के आस पास और पलिस्तियों के बीच में नगर बसाए तो इसने फिर क्या किया अश्दोत के आसपास अपने नगर बसा दिये ते पलिस्तियों के बीच में जाकर नगर बसा दिये ये इसकी सभलता थी पलिस्तियों के बीच में जाकर उनकी बूमी पर नगर बसा दिये परमेशन ने पुलिस्तियों और गुबलवासी अर्बियों और मुनियों के विरुद उसकी साहता की तो क्या किया परमेशन ने क्या किया इसकी साहता की गुबलवासी अर्बियों और मुनियों के विरुद इसकी साहता की मतलब दुश्मनों को जीतने में पर्मिशन इसके सहता की और ये काम जब हो गया हमोनी उज्या को भेट देने लगे बरन उसकी किर्ती मिश्र की सिमा तक भी पैल गई हाँ तो क्या हुआ फिर जो अमूनी थी दुश्मन जो थे ठीक है अमूनी जो दुश्मन थे अमूनी ऊजिया को भेंड देने लग गए आके भेंड देने लगे ठीक है जो दुश्मन थे जो लूटते थे वो भेंड दे रहे हैं अमूनी उजिया को भेंड देने लगी वर्न उसकी कीरती मिसर की सीमा तक भी फैल गी अब जब इसकी कीरती मिसर की सीमा तक फैल गी लिखा है क्योंकि वह अत्यांत सामर्थी हो गया था वह अत्यांत सामर्थी हो गया था बहुत सामर्थी हो गया था उसकी कीरती मिसर की सीमा तक फैल गी दुश्मनों के उपर विजय पा रहा है दुश्मनों के बीजवे नगर बसा रहा है और परमेशन ने उसकी सैता की लिखा हुआ है परमेशन ने उसकी सैता की दुश्मनों को जीतने के लिए परमिश्वन ने उजिया की सैता कि और उसकी कीर्टी उसका याच मिसर की सीमा तक फैल गया क्योंकि वो अत्यांतर समर्थ ही हो गया था था नौवचन फिर उजिया ने युरुश्लम में कोणने के फाटक और त्राई के फाटक और शार्पना के मोड पर गुम गुमट बनवा कर द्रड किया तो उसके क्या किया जो दुश्मन की चारदवारी थी मतलब शार्पना थी उसको तो गुरा दिया लेकिन अपना मिजबूत कर लिया जिरुश्लम जो राई दनी होता था उसके कोने के फाटक और शार्पना के जो मोड थे इसने गुमट बना ये और उपर सैना रहती थी एक तो दूर से पता चल जाता था को दुश्मन आ रहा है एक गुमट को उपर से अगर वो आते युदक लिये पास तो गुमट को उपर से वो तीर शोड़ते थे हमला करते थे तो इसने अपने जिरुश्लम को तो मजबूत कर लिया लेकिन उनक के पास बहुत से जानवर थे इसलिए उसने जंगल में और नीचे के देश और चौरस देश में गुमट बनवाए तो इसने क्या किया फिर इसके पाफ बहुत से जानवर थे इसने क्या किया जंगल में जंगल में भी और नीचे के देश में जो चौरस देश था नीचे के द बहुसे होद खुदवाए बहुसे होद खुदवा दिये जिनके अंदर पानी जो था वो स्टोर किया जाता था बहुसे होद खुदवाए और पहाड़ों पर और कमेल में और करमेल में उसके किसान तरमेल भी वो था आपको पता पहाड़ है बड़ा उंचा पहाड़ है मैं ग की बारियों के माली थे हलेलुया और उसकी दा की बारियों के माली थे किसकी उपर पहाडों पर अब देखिए पहाडों पर भी ये खिती कर रहा है इसके कसान वहां पर और करमेल की उपर भी पहाडी है वो भी पहाडों पर दा की बारियों लगे हुई हैं अंगूरों के कि बारियों के माली थे क्योंकि विए खेती किसान करने वाला था तो यह क्या कर रहा है सफलता मिल रही है दुष्मिनों के गत खने श्यर पनाएं तोड़ दी धुष्मिनों कि अंदर जाके नगर बसा दिये क्योंकि पर्मिशन इसकी सहता की थी एक दुश्मन नी अमोनी हो चाहे प्लिस्ती हो ना सब और मिश्वर देख तक इसकी की थी फैल गी यह एतियांत सामर्थी हो गया इसने अपना मजबूत कर लिया यूरुशलम में बड़े-बड़ फाट क और गुमबट बनवा दिये इसके बहुत से जानवर थे यह एक बड़ी सफलता है बहुत से जानवर थे और इसके जंगल में और नीचे के देश और से देश सब जागा गुमबट बनवा दिये बहुत सरहौद बनवा दिये यह सब क्या है यह सफलता है बड़ी सफलता है प सून वर्ष का था जब राजय करने लगा और बावन वर्ष तक राजय करते रहा तो सिर्फ इतना नहीं हां आगे पढ़िएगा ग्यारा मचन फिर उज्या के युद्धाओं की एक सेना थी जिनकी गिंती येल मुंशी और अच्छा फिर इसकी सेना थी ये भी एक सफलता है य कितनी बड़ी सेना थी इसकी फिर उज्या के युद्धाओं की सेना थी जिनकी गिंती येल मुंशी और मसिया सरदार हन्या नामक राजय के एक हाकिम की आग्या से करते थे हां और उसके उनसार वहें दल भंद कर लड़ने को जाती थी हां कितनी सेना थी आगे पढ़ना बा जो शूरविर थे उसकी पूरी गिंती दो होजार छे सो थी ठीक है दो होजार छे सो मुखे पुर्ष थे ठीक है अब आगे उसके अधिकार में उनके अधिकार में तीन लाक साड़े साथ हजार की एक बड़ी सेना थी हालेलुया तीन लाक सड़े साथ हजार की सैना तीन लाक सड़े साथ हजार की सैना और जो उनके मुखिये थे वो दो हियार छेसो थे लेकिन सैना जो थी तीन लाक सड़े साथ हजार की बड़ी सैना अब तीन लाक सड़े साथ हजार की इतनी सैना है तो उसको खाने के लिए दे तो तीन लाग सबस्वार्द 725 यार दिर्क मनों 영द या यह भाला देते तो तीन लाग से उपर भाले होगे इतनी बड़ी सेना थी इतनी बड़ी सेना थी ये सब सफलता है उसकी ये सब सफलता है ये सब सफलता है एक ये बोड़ बड़ी सेना थी जो शत्रों के वरुद राजा की सैता करने के बड़े बल से युद्ध करने वाले थे ठीक है अब चौदा मचल पढ़िएगा हाँ अब इसकी बड़ी सफलता ओर थी इसके लिए था पूरी सेन है पूरी सेनह के लिए पूरी सेनह के लिए पूरी सेनह कितनी है तीन लाग साधा साती यार के एक बड़ी सेनह मुख्यew मुख्यआ पुरश दो हूँ 066003, Simon साथ सेन तो अब लिखा इस इनके लिए अर्थात तोप बनवाए जिलूं जिलूं बनवाई दुनुष बनाए और गोफर्ण के पत्फर तियार कीए आलेलुया यह संसरें बड़न के पत्थर पिरांक ते तली और तो गे इन के लिए बनवाए तौक बंपद्धर नंशें कि मतवल करें बताओं गार में आपको ऐसे नो फिर उसने यरुशलम में गुमट और कंगूरों पर रखने को चतुर पुरुषों के निकाले हुए यंत्र भी बनवाए तो फिर इसने क्या किया जो यरुशलम इसने में गुमट बनवाए थे बड़ बड़ गुमट बनाये थे और कंगूरे कंगूरे क्या होता मतलब गुमट यह जम उसने गुमट बने और कंगूरे एइस ने पता क्या किया कुछ शलाक मेंशियों के दौरा बनवाए हुए, इसने क्या किया? यंतर रखवा दिये. उपर, गुंटो के उपर जंतर, जैसे आज उपर तोपें रखी हूँ, अपने, तोप रखी हूँ, मज़ैलें रखी हूँ, इसने उपर यंतर रखवा दिये. कैसे जंतर लिखा है, जंतर भी बनवाये, जिनके दोवारा तीर और बड़े-बड़े पत्थर फैंके जाते थे, ऐसे इसने जंतर बनवाद गे, जो तीर और पत्थर फैंके जाते थे, मतलब ऐसा नहीं है, कि जनी कि इसने ये बनाया भी एक ऐसी कमान ली और उसमें एक तीर रखा और इसे एक तीर को चलाया और जैसे आम लोग चलाते थे जहां कोई जादा उश्यार है सैनक तो उसने क्या किया उसमें तीर कमान में दो तीर रख लिया और दो कठे चला दिये तीन कठे चला दिये य यह ऐसा नहीं था इसने ऐसे जंतर बनाया था जैसे बड़ा सा ऐसे बड़ा सा की जंतर हो और उसके अंदर सेंकड़े तीर डाल दिये उसके अंदर सेंकड़े तीर रख दिये और उनके पीछे एक ऐसे परकार से कमान कर दी कि अगर वो एक को ऐसे करके शोड़ेंगे तो सेंक कर रहे हैं तो आगे जितनी भी सेना अगर जुद करने के लिए आएगी तो सब नीचे मरेगी क्योंकि यह उपर से तीर फैंक रहे हैं तो नीचे वाले वैसे उपर करके तीर कहां चलाएंगे वहां उपर उनके और फिर इसने क्या किया कि यह बड़े-बड़े पत्थर फैंक contenido कि दो गाने क्या जाएंगा जैसे सुमझाने कर अथा रहूंगा तो इसके अंदर जैसे आपने गलेल देख योगी गूलेल तो में क्या होता है ऐसे ओता है ऐसे और ऊपर रभड़े पिलर खड़े कर दिये आपको समझाने के लिए पिलर होसाता पेड हूं तो उनके साथ इसने मतलब जैसे वो गुलेल टैप बड़ा सा पत्थरों को फैंकने के लिए ऐसा कर दिया सिस्टम कि ऐसे जोर से पीछे दो चार बंदे को खीचते थे और बड़ा सा पत्थर लगा देते थे और एकदम से जैसे हाँ छोड़ते थे तो बड़ा सा पत्थर जाकर उनको उपर गिरता था बड़ा पत्थर जाकर दूर जाकर गिरता था तो वो गुलेल यह नहीं है इस वाली गुलेल नहीं चोटे वाली नहीं बड़े-बड़े पत्थरों को फैंकने के लिए इसने बना कीरती दूर दूर तक फैल गी पहले कहां तक फैली थी पहले इसकी कीरती फैली लिखा हुआ है मिसर तक जो लगा तर वचन को सुन रहे होने मालम है तो पहले जो थी वो मिसर तक पहुंची आठ वचन लिखा कीरती मिसर की सीमा तक ही तक भी फैल गी आठ वचन लिखा है लेक सफलता का राज क्या था इसे कैसे सफलता मिली ऐसा इसने क्या कर लिया कि इसको सफलता मिली और ऐसा आप क्या करें कि आपको भी सफलता मिली कुछ तो इसने किया कुछ तो इसने किया जिससे इसको सफलता मिली कुछ तो इसने किया इतनी बड़ी दुश्मनों के उप़ार पहाड़ों पर कसानी कर रहा है यहाँ बात है हम इसरेयल में जाते हैं ना वहाँ पहाड़ों पे गेहूं उगाउता है ऐसे पहाड़ों पे ऐसे लग रहा है जैसे को उपर चद्दर बिशार की हो बिलकुल बराबर बराबर ऐसे ऐसे पहाड़ उचे ऐसे ऐसे जैसे पहाड़ जो भी है सब वहाँ पर यह हूं लगा हुआ तो यह तो बहुत परानी बात है तो जो हम लोग देखते हैं वो तो आज हम लोग देखते हैं वहाँ पर खेर इसने दुश्मनों पे विजय पा रहा है बड़े-बड़े हौद बनवा रहा है दुश्मनों के बीच में अपने नगर बसा दिये अपने आपको मजबूत कर रहा है कितनी बड़ी सैना बना ली तो ये कितनी बड़ी सफलता है कितनी बड़ी सफलता है देखिए एक राजा को यही सफलता चाहिए होती है दुश्मनों पर विजे पाना और अपने आपको मजबूत करना हर पक्ष में मजबूत करना यहीं तो होता है सफलता इसने बहुत बड़ी सफलता पाई जच फैल गया आपको मतल अपने शेतर में सफलता चाहिए होगी जैसे कि आप जॉब में, बिजनिस में, स्टडी में, आपकी हाथ के कामों में जो भी आपकी है तो आपको भी सफलता चाहिए होगी तो अब आप यह देखिए मैं आपको बताना चाहरा हूँ कि इसने ऐसा क्या कर दिया जो इसके सफ़ता मिली जो आपको करना है जो आपको करना है हलेलुया आए हम लोग परमिश्र के वचन को पढ़ेंगे इसने क्या किया और वो है 26 दहई और 5 वचन दूसरा अतियाज 26 दहई पांच वचन जहां से हम लोग पढ़ रहे हैं पांच दिनों में जो परमेशर के दर्शन के विशय समझ रखता था वह परमेशर की खोज में लगा रहता था और परमेशर की खोज में लगा रहा फिर से पड़ो इसो पांच में जक्रिया के दिनों में जो परमेशर के दर्शन के विशय समझ रखता था जक्रिया के विशे में जो परमेशर के दशनुक समझे रखता था उस हमें की बात हो रही है बात हो रही है उजिया किसी की वह परमेशर की खोज में लगा रहता था वह मतलब उजिया उजिया परमेशर की खोज में लगा रहता था ये विक्ति जिसकी बात कर रहे हम लोग ये परमिश्च की खोज में लगा रहता था उजिया राजा परमिश्च की खोज में लगा रहता था ये नहीं के इतनी बड़ी सफलता इतना बड़ा ये सब भी मैं तो राजा हूँ मेरे पास तो टैम ही नहीं है मैं कहां टाम नकालनू परमिश्र को खोजने के लिए मैं कहां टाम नकालनू परमिश्र गुम्बनी हो गया को उसको खोजने जाना है परमिश्र के खोजने का मतलब होता है परमिश्र की चाना रखना परमिश्र की तांग रखना परमिश्र की इच्छा को जानने की कोशिश रखना परमिश्र की इच्छा को जानने की चाना रखना परमिश्र की इच्छा को पूरे करने की कोशिश करना परमिश्र को संती में चलना ये परमिश्र यहवा की खोज में लगा रहा ये परमिश्र यहवा की खोज में लगा रहा जब तक वे परमिश की कोज में लगा रहता था तब तक परमिशन ने उसको सफलता दी यह परमिश की कोज में लगा रहा अब परमिशन इसे सफलता दी जब तक वो परमिश की कोज में लगा रहा परमिशन इसे सफलता दी अलिलुया, जब पर्मिशन, जब तक ये पर्मिशन की कोज में लगा रहा, पर्मिशन से सफलता देते गे, देते गे, सफलता देते गे, जब तक पर्मिशन की कोज में लगा रहा, पर्मिशन की कोज में लगा रहता था, और जब तक वे योवा की कोज में लगा रहा, तब त परमिश्र उसको सफलता दी, ये है सफलता की कुंजी, ये है सफलता का तरीका, ये है सफलता पाने का रास्ता, परमिश्र की खोज में लगा रहा, परमिश्र की इसने चाना रखी, परमिश्र की इसने इच्छा को जानने की कोशिश की, परमिश्र की इसने इच्छा को पूरा रहा और लिखा है परमिश्र ने इसे सफलता दी परमिश्र से सफलता दी परमिश्र के लोगों आपको भी परमिश्र सफलता देंगे आप भी परमिश्र की खोज में लगे रहें लिखा हुआ है न मतिशे में के पहले परमिश्र की राज्य की खोज करना तो सब्वे वस्तितो तुम्हें मिल जाएंगे, परमिश्क राज्य की खोज करना, परमिश्क राज्य और धारमकता की खोज करना लिखा है, तो पहले परमिश्क राज्य को पा रहें, तो सब वस्तों तो यह मिल जाएंगी, तो यह परमिश्क को पाने की खोज में नहीं लगा रहा, यह परमिश्क जब खोज करेंगे जनके परमिश्क की अपचाना रखेंगे जब परमिश्क की उडीक रखेंगे परमिश्क की तांग रखेंगे परमिश्क की लिए तड़ पेंगे परमिश्क सा संती के लिए तड़ पेंगे आपके अंदर हलचल सी मची रहेगी नहीं मुझे परमिश्क से देना हैं, नहीं परमिष्क का सम्थि करनी है, नहीं मुझे परमिष्क इच्छा ही पूल Хотя nishe कर्मिष्क का भय में चलेंगे अ इच्छा जानने कोशिश करेंगे इच्छा पूरे करने कोशिश करेंगी तो परबिष्ट सफलता देंगे इतनी बड़ी इसे सफलता मिली इतनी बड़ी से सफलता मिली हालेलुया और दूसरा त्यास सत्रां द्याई दूसरा त्यास सत्रां द्याई थोड़ा साब को और परमेश्वर के वचन में से आप से बात करूँ दूसरा त्यास सत्रां द्याई और उसका तीन से शेवचन तक पढ़िएगा यहवा यहोषापात के संग रहा है यहोषापात के संग रहे हां संग रहा चूँकि उसने अपने मुलपुरश दाउद की प्राचिन चाल का अज़ुचरन किया और बाल देतों की खौज में नै लगा तो इसने क्या किया योशापात ने इसके सफलता का आपको और आज बता रहा हूँ ये कैसे इसने सफलता पाई यहुआ योशापात के संग रहा क्योंकि उसने अपने मुल्परशदाओद की परचीन चाल का अनुसरन किया और बाल देवताओं की खोज में ना लगा अब फोड़े थे उन देवताओं की खोज में नहीं लगा यह परमिश्र की कोज में लगा यह होकी होग यहां की खोज में लगा रहता था यह भी वहां से यहाँ से पिर, पर्मेश्र की कोज में लगा रहता था, और उसरी की आग्यों पर चलता था, जैसे जरायली लोग राजे थे वो, तो यहां भी वो बात लिए है प्रमिश्ः की खोज में लगा रहता था उसके अग्याओं पर चलता था और बाद देवताओं की खोज में नहीं बलकर प्रमिश्ः की खोज में था कि पांच वेचन में लिखा है इस कारण उसके हाथ में बेड़ कर दिया यह सफलता थी उसकी और सारे यूदि उसके पास भेंट लाया करते थे और उसके पास बहुत धन हो गया और उसका वैब बढ़ गया उसके पास बहुत धन हो गया उसका बहुत धन हो गया लिखा हुआ इस कारण से उसका बहुत धन बढ़ गया रग्जे को परमिश्य उसके हाथ में दड़ किया इस कारण से क्योंकि वो देपताओं की खोज में नहीं था बलके यहोवा परमिश्य की खोज में लगा रहा और उसी की आग्याओं पर चलता था एराबाशिदाराखबाश्य शेवचन फिर पढ़िएगा यहोवा के मारगों पर चलते चलते उसका मन मगन हो गया फिर उसने युदा से उन्चा स्थान और अशेरा नामक मूरते दूर कर दी फिर उसने क्या किया युदा में जितन भी उन्चा स्थान थे उन्चा स्थानों पर पूजा की जाती थी तो वो उनको हटवा दिया और अशेरा जो उस समय की देवी थी उसको भी उसकी मूर्तें जो थी वो भी हटवा दिया उसने हलेलुया और फिर देखिए क्या हुआ दूसरा गता सत्रंद है हाँ यहीं पार ही चौदा से लेकर अठारा मचन तक पढ़िएगा चौदा से अठारा तो कि यह परमिश्क की खोज में लगा था उनके यह सुलिमान के पड़पोते का पुत्तर था सुलिमान के पड़पोते का पुत्तर जिसके हम बात कर रहे हैं हाँ इनके पित्रों के घराने के अंसार इनकी यह गिंती थी अर्थात युदी सहे पतियों तो ये थे परधान अधना अर्थात युदी सहे पतियों तो ये थे परधान अधना जिसके साथ तीन लाख शूर विर थे अब इसकी सैना के बात हो रही है यो शपात के जो परमिश्क खोज में लग रहा, इसकी सैना कितनी? तीन लाँ शूर्विर थे, हाँ, आगे, और उसके बाद परदान यहुना, जिसके साथ दो लाँ असी हजार पुरस थे, हाँ, अब दूसरा जो इसका मुखिया था, उसके पास दो लाँ असी जार सैना हो गई, हाँ, उसके बाद, जिक उसके साथ दो लाख शूरवीर थे तो यो दूसरा सेसर पती था सेनापती को हो दो लाख उसके पास शूरवीर थे और बियामीन में से अलियादा नम एक शूरवीर जिसके साथ ढाल रखने वाले दो लाख धनुधारी थे धाल रखने वाले दो लाख धनुधारी यह थे ठीक और उसके नीचे जिसके साथ यूद्द के हधियार हद्यार बांदे हुए एक लाख손近yство हिजार फिल के साथी हुए, जानी कि ज़ हो टोटल प्वाक साथ हजार हम एंको गिन लेजिए ग़िूर लाख साथ हजार की सैना, 11,00,000 की सैना वाओ परमिश्र का धनिवाद हो इतना बड़ी सैना 11,00,000,000 साथ हजार सैनक इतनी बड़ी सैना इसका कारण था जो पांच वैचन में लिखा हुआ है, इसका कारण ये था के ये परमिश्र की खोज में लगा रहा, परमist की अगओं पह चलता रहा और इसने सब मूर्तों का हटा दिया, अशेरा उस समय की जो देवी होती थी और उस समय जो बाल देता था उसकी खोज में नहीं लगा, बलकि यहोओआ परमिश्य की खोज में लगा रहा, इतनी बड़ी सफलता मिली पहले भी हम लोग ने उजिया के बारे पड़ा योशापात के बारे पड़ा राबाशिदा एक बात जो जो परमिश्च की खोज में लगे रहे वो सफल होते गए और आज के लिए यही आपसे मैं कहना चाता हूँ जो लोग आप परमिश्च की खोज में लगे रहोगे परमिश्च आपको सफलता देंगे अगर आप परमिश्च की खोज में लगे रहोगे तो परमिश्च आपको सफलता देंगे अगर आप परमिश्च की खोज में लगे रहोगे लाइब बहुत कम जुड़ते हैं, च्योंकि कुछ लोगों की ये बातें जो हैं वो नहीं समझना चाते हैं, और मैंने देखा है, कि जो कुछ जगा पे लाइब जो चल रहोता है, चाहिए वो पराना चल रहा हो, चाहिए वो कुछ भी ना बता रहे हूं, ऐसे ही बातें कर रह था रहे हैं तो लाइब जधाओ जिटने ये वचन ही आपके काम आएगा, जे वचन ही आपके काम आएगा, अगर आप उजिया बूल जाएंगे, अगर आयो शापत का नाम भूल जाएंगे, आपको इतना जूरूर याद रहेगा कि एक ऐसे हुआ था, तो ऐसा हुआ था, आप गिंती भूल जैंबे 11,60,000 थी उसकी सैना, लेकिन आपको यार रहेगा कि बहुत बड़ी सैना थो थी उसकी, ऐसा हुआ था, वचन का ग्यान, सफलता, कैसे मिली, ये कितनी बड़ी बात है, दोनु जगह से आपने पड़ा, कितनी जबरत सफलता है मिली दोनों को, और कै कैसे मिली, परमिश्क को खोज किया, उसने भी उसने परमिश्क को खोज जा, और इसे क्या हम लोग, परमिश्क को बचन क्या है, अगर आप भी परमिश्क को खोज देंगे, तो आपको सब होता में लगे, आपके अंदर चाना हो, आपके अंदर तडप हो, जैसे मशली पान की बेना तर्पति है आप जब प्रमिश्क सा संक्ति के लिए समय नी मिलते आप तर्पति है बुखला जाते हैं कई बार अब बी शानम इननि मिला अभी आज परमिश्क की खोज में लग रहें सब्सक्रापकी हैं और यहिए सबसे बड़ी सुना मेरे प्रभी शुमसी जी आपका धनेवाद करता हूँ पावितर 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 परमेश्वर आपका धनेवाद करता हूँ जिन्हें बचन सुना मैं विश्वास करता हूँ ये आपकी खोज में लगे रहेंगे क्योंकि जब तक ये आपकी खोज परमेश्र पिताप अबिश्मसी ची आपको बलस्ट करते हैं अबिश्मसी ची आपको बलस्ट करते हैं